Hello friends, here I am Akshay Gupta and welcome to Enlightening Brains. तो ये डिस्कशन थर्ड है हमारा EVS NCERT class fourth का। चैप्टर्स हम लोगों ने इसमें लिए हैं सिक्स टू इलेवेंथ। ओके, इससे पहले जो डिस्कशन सेकंड रहा था वो भी क्लास फोर्थ का ही डिस्कशन था ncert का, उसमें chapters वन टू फिफ्थ लिए थे। ओके, और ये सारी वीडियोस आपको मेरे चैनल पे प्लेलिस्ट मिलेगी, प्लेलिस्ट वाले ऑप्शन में आप जाएंगे तो वहाँ पर EVs थ्रू पीपीटी ये एक प्लेलिस्ट बनी होगी, वहाँ पर आपको ये सारी वीडियोस मिल जाएंगी, क्लास थर्ड की भी, क्लास फोर्थ की भी और क्लास फिफ्थ हम लोग इन नेक्स्ट वीडियोस में करेंगे। ओके, तो छः चैप्टर देख लेते हैं, सिक्स टू इलेवेंथ चैप्टर के नेम क्या क्या हैं। Umana's journey, from the window, reaching grandmother's house, changing families, Hututu Hututu, the valley of flowers. तो ये कुछ छः चैप्टर हैं जो कि आज हम लोग इस पीपीटी में अपनी कवर करने वाले हैं। ओके, चलते हैं आगे। Chapter six, Umana's journey. अगर हम टाइटल की बात करें तो उमाना's जर्नी से समझ आ रहा है कि उमाना एक लड़की है और जर्नी मतलब वो कहीं से कहीं तक ट्रैवल कर रही है। ओके, तो अब देखते हैं कि वो कहाँ से कहाँ तक जा रही है। Train has been started from Gandhidham in Kutch. तो ट्रेन जो शुरू हुई थी वो गांधीधाम से शुरू हुई थी जो कि कच्छ में है। कच्छ एक डिस्ट्रिक्ट है गुजरात में। ओके, अब इम्पॉर्टेंट यहाँ पर ये आ जाता है, आ जाता है कि मैप में गुजरात कहाँ पर है। तो अगर आप देखिए राइट हैंड कॉर्नर में टॉप पर एक मैप है जहाँ पर जो रेड कलर से हो रखा है वो गुजरात है हमारा। ओके, फूड ऑफ गुजरात, गुजरात का खाना क्या क्या है? Dhokla with chutney, lemon rice और कुछ मिठाई, ये सब खाना है गुजरात का। ओके, थर्ड पॉइंट लिखा हुआ है, जब when the train is at high speed things outside the train seems to be running in opposite direction. मतलब क्या हुआ, जब ट्रेन हमारी बहुत तेज़ स्पीड पे चल रही होती है तो जो बाहर चीज़ें हैं ट्रेन से बाहर, पेड़ हो गए, पौधे हो गए या फिर जानवर हो गए, घर हो गए, तो वो सब चीज़ें हमें ऐसा लगता है कि वो पीछे अपोजिट डायरेक्शन में भाग रही हो। ये बात केवल ट्रेन के साथ नहीं है, आप बस के साथ, स्कूटी, बाइक, जो भी चीज़ एक हाई स्पीड पे चल रही होती है आप उसके साथ ये वाली बात देख सकते हैं कि जो बाहर चीज़ें हैं वो ऐसा लगता है कि वो पीछे की तरफ जा रही हैं, अपोजिट डायरेक्शन में जा रही हैं। ओके, गांधीधाम, अहमदाबाद, वालसड, ये सब गुजरात में, तो ये सब गुजरात के सिटीज़ हैं, गांधीधाम, अहमदाबाद और वालसाड। कोझिकोडे केरला में है। यहाँ पे दो चीज़ें इंपॉर्टेंट हो जाती हैं इस कोझिकोडे इन केरला से कि पहली बात होती है कि मैप पे केरला कहाँ पर है, तो आप राइट हैंड कॉर्नर में सबसे नीचे आप देख सकते हैं एक दूसरा मैप है साउथ इंडिया में बिल्कुल अगर नीचे जाएंगे आप तो वहाँ पे एक रेड कलर हो रखा है बहुत थोड़े से एरिया में, तो वो हमारा केरला है। ओके, तो केरला में ये कोझिकोडे है। और दूसरी इंपॉर्टेंट ये चीज़ आ जाती है, पेपर में भी आया था ये क्वेश्चन एक बार कि कोझिकोडे कहाँ है, तो कोझिकोडे हमारा केरला में है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट की तरफ। फ्रॉम द विंडो, इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। Madgaon is in the state of Goa. Madgaon एक जगह का नाम है गोवा, गोवा में। Route from Goa to Kerala has 2000 bridges and 92 tunnels. जब गोवा से केरला जाते हैं तो 2000 ब्रिजेस पड़ते हैं, 2000 पुल पड़ते हैं और 92 टनल्स पड़ती हैं। Okay, from Gujarat to Kerala train crosses Maharashtra, Goa and Karnataka states. तो ये क्वेश्चन या ये पॉइंट जो होता है वो वापस मैप की तरफ आ जाता है। मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि मैप बहुत इंपॉर्टेंट है ctet के एग्जाम में, तो, अ, ये उसी से रिलेटेड है कि जब ट्रेन गुजरात से केरल जा रही है तो वो 3 स्टेट क्रॉस करती है। कौन कौन से? महाराष्ट्र, गोवा और कर्नाटका। ओके, अ, नेक्स्ट पॉइंट लिखा हुआ है Kozhikode is a state, is a city in the state of Kerala on the Malabar coast. It is also known as Calicut. तो कोझिकोडे एक जगह है, एक सिटी है केरला में, किस पे? मालाबार कोस्ट पे। अब आप बोलेंगे कि मालाबार कोस्ट क्या है, तो केरल का जो कोस्ट है उसको हम मालाबार कोस्ट बोलते हैं। It is also known as Calicut, उसको हम कैलिकट भी बोलते हैं। यहाँ पे एक चीज़ इंपॉर्टेंट ये समझने वाले भी है कि कोस्ट क्या होता है। कोस्ट वो जगह, वो प्लेस है जहाँ पर से कोई भी सी, कोई भी ओशन लगता है। तो आप देख सकते हैं मैप में पीछे जाकर इस वाले में कि केरल के पास इधर लेफ्ट हैंड साइड पर हमारा अरेबियन सी है, तो अरेबियन सी लग रहा है केरल से, तो इसका मतलब क्या हुआ कि केरला एक कोस्ट है, मतलब केरल में कोस्ट है बहुत सारे, तो मालाबार कोस्ट में ही एक कोझिकोडे सिटी है, ओके, जिसको हम लोग कैलिकट बोलते हैं। नेक्स्ट लिखा हुआ है Kottayam is a town in the state of Kerala. Kerala में, केरला में ही एक टाउन है जिसका नाम है कोट्टयम। ओके, चलते हैं नेक्स्ट की तरफ। इसमें एक चीज़ इंपॉर्टेंट ये थी कि, अ, एक पेज है ये बुक का ही, ये लैंग्वेजेस किस स्टेट में बोली जाती हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पेपर में पूछा गया है कि ये लैंग्वेजेस कौन सी, कौन सी लैंग्वेज कहाँ पर बोली जाती है। तो देखते हैं, देखिए अब दिख रहा होगा आप लोग को, मलयालम जो लैंग्वेज है वो केरला में बोली जा रही है, कोंकणी जो लैंग्वेज है वो गोवा, कर्नाटक, केरल और महाराष्ट्र में बोली जा रही है, मराठी महाराष्ट्र, गोवा, दमन एंड दीव, दादर एंड नगर हवेली, इन जगह पर बोली जा रही है। गुजराती गुजरात में बोली जा रही है और कन-, कन्नड़ कर्नाटका में बोली जा रही है। ओके, तो आप देख सकते हैं यही वाली सारी लैंग्वेजेस थी।
मलयालम केरला में, कोंकणी गोवा में, गोवा महाराष्ट्र यहाँ पर बोली जा रही है, मराठी महाराष्ट्र, दमन एंड दीव, दादर एंड नगर हवेलीज, गुजराती गुजरात में और कन्नड़ कन्नड़ कर्नाटका में। ओके, अब next chapter reaching grandmother's house. तो अब आप देख सकते हैं कि चैप्टर सिक्स, सेवेंथ, एट्थ तीनों रिलेटेड हैं। सिक्स से उमाना ने जर्नी शुरू करी थी और चैप्टर एट पे वो अपने गांव केरल पहुंच चुकी है। ओके, आप देख सकते हैं इसमें लिखा हुआ है ferry is a kind of boat used in Kerala. Ferry एक काइंड ऑफ बोट है जो कि केरला में यूज़ होती है। इसमें एक चीज़ इंपॉर्टेंट ये थी कि भाई ट्रेन टिकट दिखा रखा है राइट हैंड में। ट्रेन टिकट पे क्या-क्या चीज़ें हमें मिलती हैं। ट्रेन नंबर मिलता है, किस डेट को जर्नी शुरू होनी है वो मिलता है, बर्थ नंबर मिलता है मतलब कौन सी आपकी सीट है, फेयर मिलता है, फेयर का मतलब होता है कि टिकट का कितना पैसा है वो, और डिस्टेंस जो कि कितने किलोमीटर्स में है, कितना किलोमीटर से कहाँ से आप कहाँ तक जा रहे हैं। जैसे हमें पता है कि वो गोवा से केरला जा रहे थे तो कितना डिस्टेंस है वो, तो वो सब चीज़ चीज़ जो होती है वो टिकट पर लिखी होती है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। चैप्टर नाइन चेंजिंग फैमिलीज। इसमें एज सच कुछ इंपॉर्टेंट नहीं था, बस इसमें एक ही बात थी कि changes are a part of life. Changes जो है वो पार्ट ऑफ लाइफ हैं, जैसे जैसे लाइफ चलती है हमारी वैसे वैसे चेंजेस देखने को मिलते हैं। पहले एक छोटा बच्चा होता है, वो फिर बड़ा होता है, स्कूलिंग करता है, कॉलेजेस कॉलेज करता है, फिर और बड़ा होता है, जॉब आ जाती है, फिर उसकी मैरिज, फ्यूचर जनरेशन, ये सब चीज़, बीमार भी होना है, हॉस्पिटल भी जाना है, तो ये सब चीज़ें आ जाती हैं इसमें। ओके, चलते हैं नेक्स्ट की तरफ। चैप्टर टेन हू तू तू हू तू तू। तो बेसिकली ये एक पोयम है जो कि कबड्डी के ऊपर ये की पोयम है। इसमें एक चीज़ इंपॉर्टेंट ये थी कि कर्णम मल्लेश्वरी, इसका नाम ये एक पॉइंट दे रखा था बिकॉज ये एक बॉक्स में है तो ये अपने आप ऑटोमेटिकली इंपॉर्टेंट हो जाता है। देखते हैं इसमें क्या लिखा हुआ है। Karnam Malleswari is a weight lifter. पहली बात तो ये एक वेट लिफ्टर है, फर्स्ट पॉइंट यहीं पे ये इंपॉर्टेंट हो गया। वो आप लोग को चार नाम दे देंगे या पूछ लेंगे कि वेट लिफ्टर कौन है यहाँ पे, तो कर्णम मल्लेश्वरी जो है वो एक वेट लिफ्टर है। She lives in Andhra Pradesh, वो आंध्र प्रदेश में रहती है। Her father is a police constable, उसके जो पापा हैं वो पुलिस कांस्टेबल हैं। Malleswari start lifting weights when she was twelve years old. जब वो बारह साल की थी तब उन्होंने वेट उठाना शुरू कर दिया था। Now she can lift a weight of one thirty kilograms. अब वो एक सौ तीस किलोग्राम तक वेट अपना उठा, मतलब अपना इन द सेंस की कोई भी जो सामने चीज़ होगी 130 किलोग्राम्स तक जो भी होगा वो उसको उठा सकती हैं, क्योंकि वो वेट लिफ्टर है। Karnam has won 29 medals in international events. Internationally events जो होते हैं उन्होंने, उसमें उन्होंने 29 मेडल्स जीते हैं। Her four sisters also practice weight lifting. तो ये चार बहनें हैं जिसमें से कि उनकी, सॉरी पांच बहनें हैं जिसमें से कि ये तो वेट लिफ्टिंग में है, बाकी चारों बहनों ने भी, जो अदर चार बहनें हैं उन्होंने भी वेट लिफ्टिंग की प्रैक्टिस करी है, मतलब वो भी एक वेट लिफ्टर ही हैं। ओके, तो इसमें उसमें कुछ चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं, जैसे पहली बात तो वेट लिफ्टर कहाँ, मतलब चार नाम दे देंगे कि वो वेट लिफ्टर क्या है, मतलब कौन सी, कौन है इनमें से। ओके, उसके बाद इंपॉर्टेंट ये आ जाता है कि वो कितना वेट उठा सकती हैं, वो 130 किलोग्राम तक वेट उठा सकती हैं। उसके बाद एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है इसमें कि इंटरनेशनल इवेंट्स में उन्होंने कितने मेडल्स जीते हैं, 29 मेडल्स जीते हैं। और यहीं पर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि आ, किसने 29 मेडल्स जीते हैं इंटरनेशनल इवेंट्स में, तो कर्णम मल्लेश्वरी ने 29 मेडल्स जीते हैं इंटरनेशनल इवेंट्स में ऑफ वेट लिफ्टिंग। ओके, चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। वैली ऑफ फ्लावर्स, तो valley of flowers is present in the Chamoli district of the state of Uttarakhand. Valley of flowers Chamoli district में है उत्तराखंड में। अब उत्तराखंड कहाँ पर है, आपको रेड कलर से दिखाई दे रहा होगा इंडिया के मैप पे राइट हैंड में कि वहाँ पर ये जो है ये उत्तराखंड है। Okay, in UP vegetable is made of kachnar flowers. हाँ, इसमें ये चीज़ इंपॉर्टेंट थी कि भाई जो फ्लावर्स होते हैं वो लोग बहुत खा भी लेते हैं। तो कुछ स्टेट्स दे रखे हैं उन पर कौन कौन सी किस किस फ्लावर से क्या क्या बनाकर खाया जाता है वो देखते हैं। यूपी में जो वेजिटेबल मतलब वेजिटेबल बनाई जाती है कचनार फ्लावर से, केरल में बनाना फ्लावर से, महाराष्ट्र में पकौड़े बनाए जाते हैं सहजन फ्लावर से। Okay, colours are made from marigold, zinnia etcetera. Colours बनाए जाते हैं मैरीगोल्ड से, जेनिया से। अब ये जो कलर्स हैं, मैरीगोल्ड भी फ्लावर है और जेनिया भी फ्लावर है, उससे कलर्स बनाए हैं हमने। अब और ये कलर्स किस लिए यूज़ होते हैं, कपड़ों को डाई करने के लिए। Okay, Kannauj district in UP is famous for making itra. Kannauj district, Kannauj district जो कि यूपी में है वो किस चीज़ के लिए फेमस है, वो इत्र बनाने के लिए फेमस है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट पे। तो यही थी, यहाँ तक थी ही हमारी आज की video. Important points six to eleven chapter के सारे हम लोगों ने कवर कर लिए हैं। तो थैंक यू गाइस। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें मेरे चैनल को। ओके, थैंक यू। बाकी नेक्स्ट चैप्टर्स हम लोग अपनी नेक्स्ट वीडियोस में कवर करेंगे। Okay, thank you.